यात्री विमानों में अक्सर लापरवाही के कई मामले सामने आते हैं। एक बार फिर एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। ये मामला Spicejet की फ्लाइट से जुड़ा है, जो कि मुंबई से बेंगलुरु जाने वाली फ्लाइट थी। दरअसल हुआ यूं कि फ्लाइट के दौरान एक यात्री करीब दो घंटे तक टॉयलेट के अंदर ही फंसा रह गया। हैरानी की बात तो यह है कि कैबिन क्रू ने एक पर्ची लिखकर दरवाजे के नीचे वाले गैप के से अंदर सरका दी। पर्ची में क्या लिखा अब वो भी सुन लीजिए, उसके बाद आप भी हैरान हो जाएंगे। पर्ची में लिखा था कि सर, हमने आपकी तरफ से दरवाजा खोलने की पूरी कोशिश की, लेकिन दरवाजा नहीं खुल रहा। आपको घबराना नहीं है, हम कुछ देर में लैंड करने वाले हैं। आप कमोड का ढक्कन बंद कर उस पर बैठे रहें। जैसे ही मेन गेट खुलता है हम इंजीनियर को बुला लेंगे, इसलिए आप परेशान मत होइए। मुंबई से बेंगलुरु जाने वाली flight number S G two six eight ने मंगलवार 17 जनवरी की रात दो बजे अपने समय से टेक ऑफ किया और तीन बजकर इकतालीस मिनट पर बेंगलुरु पहुंची। इस फ्लाइट के सीट नंबर चौदह डी पर बैठा यात्री सफर के दौरान टॉयलेट करने गया और काफी देर तक बाहर नहीं निकला। बताया जा रहा है कि प्लेन के टॉयलेट गेट में कुछ तकनीकी खराबी आ गई और वो लॉक हो गया। विमान कंपनी की तरफ से यात्री के पहचान को गुप्त रखा गया है। फ्लाइट के लैंड होने के बाद मामला सुलझाया गया। फ्लाइट लैंड होते ही इंजीनियर को बुलाकर टॉयलेट का दरवाजा खुलवाया गया और फौरन मेडिकल टीम को बुलाकर यात्री को इलाज के लिए भेजा गया। Spicejet ने इस लापरवाही को लेकर माफी मांगी है। अब इस घटना की सोशल मीडिया पर खूब चर्चा हो रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, News Tak.